Welcome everyone, मैं धीरज यादव आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। तो जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं डाइस। और अगर मैं बात करूं डाइस या फिर पासे की, तो आज हम लोग यहाँ पे डाइस का पार्ट टू कवर अप करेंगे। इससे पहले की अगर हम बात करें तो इससे पहले हम लोगों ने पार्ट वन कवर अप किया, जहां पर हम लोगों ने डाइस से रिलेटेड बेसिक कॉन्सेप्ट्स या आप कह सकते हैं कि कुछ बेसिक रूल्स के बारे में डिस्कस किया। और एट लास्ट हम लोगों ने जाना कि आखिर ये रूल्स बन रहे हैं तो कहाँ से बन रहे हैं, ये रूल्स वैलिड हैं तो कहाँ तक बन रहे हैं, यानी कि ओवरऑल हमने देखी कि क्वेश्चन की फ्रेमिंग हम किस प्रकार से कर सकते हैं, यानी कि एग्जाम में जो क्वेश्चंस फ्रेम किए जाते हैं उनका आधार क्या है। और साथ ही साथ हम यह भी पता कर सकते हैं कि जो पूछा गया प्रश्न है वो कितना जेन्युइन है, कितना वैलिड है। जो आपके रूल्स हैं, जो यानी कि हमें पढ़ाए जाते हैं या जो रूल्स हमें पढ़ने होते हैं, वो रूल्स कितने वैलिड हैं, कहाँ तक वैलिड हैं। और अगर हम बात करें ऑप्शंस में थोड़ा सा भी फेरबदल किया जाए तो ऑप्शंस के साथ हमारा प्रेफरेंस ऑर्डर जो है वो किस प्रकार से बदलेगा, हर एक विषय पे हम लोगों ने डिटेल में चर्चा करी। तो उसी के आगे से अगर हम बात करें तो लास्ट सेशन का जो लास्ट क्वेश्चन था, पहले हम लोग उसको यहाँ पे देख लेते हैं। लास्ट सेशन का जो लास्ट क्वेश्चन था वो आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। चलिए, तो अगर मैं बात करूं क्वेश्चन की, तो जैसा कि पूछा गया था, अगर दिया गया पासा क्या है, एक यूनिवर्सल डाइस है, यानी कि सार्वभौमिक पासा है, ठीक है। यहाँ पे अलग से मैंने लिखा था, यदि दिया गया पासा एक सार्वभौमिक पासा है, क्लियर, ये चीज़ यहाँ पे मिसिंग था। तो अगर हम बात करें यदि दिया गया पासा आपका क्या है, एक सार्वभौमिक पासा है, और आपको पता होना चाहिए कि सार्वभौमिक पासे को ही हम लोग क्या कहते हैं, मानक पासा कहते हैं, या फिर यूनिवर्सल डाइस को ही हम लोग क्या कहते हैं, स्टैंडर्ड डाइस। क्लियर। तो ये क्वेश्चन था, यानी कि यहाँ पे कोई भी कठिनाई हमें नहीं होने वाली थी, चाहे आपको एक ही पोजीशन दिया होता, अगर ये मेंशन कर दिया है कि यदि दिया गया पासा क्या है, एक सार्वभौमिक पासा है, तो हम यहाँ पे आसानी से उत्तर मार्क कर सकते थे। क्या हो जाएगा, विकल्प नंबर सी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी उत्तर क्या हो जाएगा इसके लिए छः, जो कि हम लोगों ने लास्ट सेशन में डिस्कस किया था। अगले क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपको पूछा गया था two different position of a dice are shown below, what will be opposite to the face containing one, यानी कि एक पासे की दो अलग अलग स्थितियों को दर्शाया गया है, एक वाले फलक के विपरीत कौन सा फलक होगा। तो पासे की बात करें तो क्लियरली देख सकते हैं आपका पासा क्या है, नॉन स्टैंडर्ड डाइस है। पासा कैसा है, नॉन स्टैंडर्ड डाइस है।
और एक का अपोजिट आपसे पूछा है, तो यानी इन दोनों में ही अगर हम कॉमन एलिमेंट की बात करें, इन दोनों में ही अगर हम क्या करें, कॉमन एलिमेंट की बात करें, तो कॉमन एलिमेंट क्या हो जा रहा है, थ्री। कॉमन एलिमेंट क्या बन जा रहा है, थ्री बन जा रहा है। और थ्री से जब हम क्लॉकवाइज आएंगे तो क्या मिलेगा, टू मिलेगा, यहाँ पे क्या मिलेगा, फोर मिलेगा, यानी कि टू का अपोजिट क्या हो गया, फोर। और टू के बाद हम आएंगे तो क्या मिलेगा, फाइव मिलेगा, और फोर के बाद हम आएंगे तो क्या मिलेगा, सिक्स मिलेगा, यानी कि फाइव का अपोजिट क्या हो जा रहा है, सिक्स। इट मीन्स कि अगर हम बात करें तो वन का अपोजिट यहाँ पे कौन कौन नहीं हो सकते। देखिए फाइव का अपोजिट क्या हो जा रहा है यहाँ पे आपका सिक्स, फोर का अपोजिट क्या हो जा रहा है, टू। अब हम आ जाते हैं ऑप्शन पे। ऑप्शन की अगर हम बात करें तो ऑप्शन में बताइए कि क्या वन का अपोजिट टू हो सकता है, तो आप कहोगे नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि टू का अपोजिट ऑलरेडी क्या हो चुका है, फोर हो चुका है, यानी फोर बन चुका है टू का अपोजिट। क्या अगर हम बात करें यहाँ पे सिक्स हो सकता है, तो आप कहोगे नहीं। क्यों? क्योंकि सिक्स का अपोजिट ऑलरेडी क्या हो चुका है, फाइव हो चुका है। और क्या फाइव हो सकता है, तो आप कहोगे नहीं। क्यों? क्योंकि फाइव किसका अपोजिट हो चुका है ऑलरेडी, सिक्स का अपोजिट हो चुका है। तो बचता है अपने पास एक ही विकल्प, जो कि क्या हो जाएगा, विकल्प नंबर बी। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे तो वन का अपोजिट क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, जो कि आपको एक एक ही विकल्प में दिखाई दे रहा है ऑप्शन नंबर बी में। क्लियर? एक ही हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन बचता था कि वन का अपोजिट क्या हो सकता है विकल्पों के अनुसार। तो विकल्पों के अनुसार अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, विकल्प बी, यानी कि तीन। चलिए अब बात कर लेते हैं हम कुछ अन्य प्रश्नों की। तो अन्य प्रश्नों की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले आपको यह बताना है कि यहाँ पे पासे कितने दिए गए हैं, पासा कितना है। तो अगर हम बात करें पासों की तो आपको पता है कि पासा कितना है, यहाँ पे पासा एक ही है। एक ही पासे की अलग अलग स्थितियों के बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। जैसा कि आपने देखा था लास्ट सेशन में कि हम लोगों ने क्या करी थी, एक ही पासे की सात अलग अलग स्थितियां बनाई थी और उन स्थितियों में सारे के सारे रूल्स आपके कहाँ, क्यों, कैसे, कब, किस प्रकार से एप्लीकेबल हो रहे हैं, हर एक विषय पे हमने डिटेल में चर्चा करी थी। तो पासे की बात करें तो पासे कितने हैं, पासे आपके एक ही हैं, स्थितियां कितनी हैं, तीन। प्रश्न में भी आप देखेंगे तो लिखा गया है एक पासे की तीन अलग अलग स्थितियों को दर्शाया गया है। पूछा किसके अपोजिट है, पूछा है चार के अपोजिट, यानी कि चार डॉट वाले के अपोजिट क्या होगा। तो यहाँ पे आप किसी भी दो पोजीशन को क्या कर सकते हैं, पिक कर सकते हैं। ये हो गई आपकी पोजीशन वन, ये हो जाएगी पोजीशन टू और इसको हम मान लेते हैं पोजीशन तीन। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ पोजीशन दो और तीन की, अगर मैं पोजीशन दो और तीन की बात करूँ तो दोनों में कॉमन दिख रहा है एक, यानी कि एक के बाद आओगे तो मिलेगा दो और एक के बाद आओगे तो मिलेगा तीन, यानी कि दो का अपोजिट क्या हो गया, तीन। तीन के बाद आओगे तो मिलेगा चार और यहाँ पे दो के बाद आओगे तो मिलेगा छः, यानी कि चार का अपोजिट क्या हो गया? छः। क्लियर? पूछा हमसे किसके लिए गया था? चार के लिए, तो हम यहाँ पे आंसर क्या मार्क करेंगे? ऑप्शन नंबर सी। क्या इसको हम किसी अन्य स्थिति से भी निकाल सकते थे? इसके बारे में भी हम लोग यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। चलिए, अगर मैं बात करूं यहाँ पे स्थिति एक की, स्थिति एक और स्थिति तीन की बात करूं तो देखो दोनों में कॉमन क्या दिखाई दे रहा है? तीन कॉमन दिखाई दे रहा है। तीन के बाद जाओगे तो छः मिलेगा और तीन के बाद जाओगे तो क्या मिलेगा? चार मिलेगा। यानी कि स्थिति एक और तीन से भी क्या कर सकते थे आप? उत्तर निकाल सकते थे। और यदि मैं बात करूं स्थिति एक और दो की, तो यहाँ पे छः कॉमन है, छः के बाद जाओगे पाँच, छः के बाद जाओगे एक, तो एक का अपोजिट क्या हो गया? पाँच हो गया। दो का अपोजिट क्या हो गया? तीन हो गया। तो बचा अपने पास एक ही विकल्प, यानी कि चार का अपोजिट क्या हो जाएगा? छः हो जाएगा। तो किसी भी स्थिति से आप यहाँ पे उत्तर निकाल सकते थे। कई बार ऐसा होगा कि कुछ दो आपको स्पेसिफिक स्थितियों को क्या करना पड़ेगा, चुनना पड़ेगा उत्तर निकालने के लिए, तो वहाँ पे भी आपको कोई परेशानी या कठिनाई नहीं आने वाली है। केवल और केवल आपको क्या करना है, उन दो पोजीशंस को पिक कर लेना है जहाँ से आप आसानी से क्या कर सकते हैं, पूछे गए प्रश्न का उत्तर निकाल सकते हैं। और बिलीव करिए कि एग्जाम में जो क्वेश्चन आपको आएगा, आप बिना कॉपी पेन चलाए आसानी से पूछे गए प्रश्न का उत्तर दे पाएंगे। चलिए, यदि मैं अगले प्रश्न की बात करूं तो अगले प्रश्न में आपसे पूछा है येलो के अपोजिट कौन सा सरफेस होगा, यानी कि एक पासे की तीन अलग अलग स्थितियों को दर्शाया गया है, येलो वाले फलक के विपरीत कौन सा फलक होगा, ये आपसे पूछा है। तो यदि मैं बात करूं स्थिति एक की और स्थिति दो की, तो स्थिति एक और दो में कॉमन क्या है, तो स्थिति एक और दो में कॉमन है आपका येलो यानी कि पीला। अगर मैं बात करूं येलो का अपोजिट रेड नहीं हो सकता, येलो का अपोजिट ब्लैक नहीं हो सकता, येलो का अपोजिट ग्रीन नहीं हो सकता, येलो का अपोजिट ब्राउन नहीं हो सकता। तो इन विकल्पों के अलावा जो आपको एक विकल्प दिखाई दे रहा है तो वो आपको दिखाई दे रहा है ब्लू, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। येलो का अपोजिट क्या हो जाएगा, येलो का अपोजिट हो जाएगा ब्लू, जो कि आपको एक विकल्प में दिखाई दे रहा है। क्लियर। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं यहाँ पे प्रश्न की बात करूं तो अगले प्रश्न में आपसे पूछा है छह के विपरीत कौन सी सतह होगी, यानी कि छह वाले फलक के विपरीत कौन सा फलक होगा। अगर मैं बात करूं पोजीशन वन की और बात करूं पोजीशन टू की, तो दोनों में आपको कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं दिखाई दे रहा, यानी कि इन दो पोजीशन से हम यहाँ पे निर्धारित नहीं कर सकते कि छः के विपरीत कौन सी वाली फलक या कौन सी वाली सतह होगी। अगर हम बात करें पोजीशन टू और पोजीशन थ्री की, तो इन दोनों में तीन कॉमन दिखाई दे रहा है, तीन के बाद जाओगे छः मिलेगा, तीन के बाद जाओगे दो मिलेगा, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अच्छा, तीन और छः, सॉरी, यहाँ पे दो आपके कॉमन एलिमेंट है, यहाँ पे आपके दो कॉमन एलिमेंट है, यानी कि रूल नंबर थ्री की बात कर रहे हैं। तो देखो कॉमन क्या क्या हो गए हैं, कॉमन हो गए आपके छः और तीन, छः और तीन यहाँ पे कॉमन हो गया है, यानी कि दो का अपोजिट क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, यानी कि पाँच का अपोजिट दो या दो का अपोजिट पाँच, ये हम यहाँ से निकाल सकते थे। लेकिन बाकी के दो एलिमेंट्स का अपोजिट कौन सा एलिमेंट होगा ये यहाँ पे हम फाइंड नहीं कर सकते थे, जैसा कि रूल नंबर तीन में मैंने आप लोगों को बताया था। अब हम बात करेंगे स्थिति एक और स्थिति तीन की, तो स्थिति एक और तीन में दो कॉमन आपको दिखाई दे रहा है। दो के बाद जाओगे तो छः मिलेगा, दो के बाद जाओगे तो चार मिलेगा, यानी कि छः का अपोजिट क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। पूछा किसका अपोजिट था, छः का, तो आंसर क्या हो जाएगा, विकल्प डी, यानी कि सिक्स का अपोजिट क्या हो जाएगा, फोर। चलिए अगले प्रश्न में आपको बताना है which of the following will be opposite to the face containing A. A के विपरीत वाली सतह कौन सी होगी। तो अगर हम बात करें पोजीशन वन और टू की, तो पोजीशन वन और टू में देखो के कॉमन दिखाई दे रहा है, के के बाद आओगे तो एम और के के बाद आओगे तो बी, यानी कि एम का अपोजिट क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। बी के बाद आओगे तो ए मिलेगा और एम के बाद आओगे तो एच मिलेगा, यानी कि ए का अपोजिट क्या हो जाएगा, एच हो जाएगा। तो आसानी से आप इसका उत्तर निकाल सकते थे, स्थिति एक और स्थिति दो। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो आपसे पूछा गया है एक पासे की चार अलग अलग स्थितियों को दर्शाया गया है, यानी कि मैंने कहा स्थिति एक हो, दो हो, चार हो, ठीक है, इससे फर्क नहीं पड़ता है। आपको केवल और केवल क्या करना है, जो भी बातें आपने बेसिक सीखी हैं उसी को आपको अप्लाई कर देना है, उसी को आपको इम्प्लीमेंट कर देना है, ठीक है ना। चलिए छः का अपोजिट पूछा है, तो अगर हम बात करें यहाँ पे स्थिति एक और दो की, तो कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं दिखाई दे रहा है। बात करें स्थिति एक और तीन की, तो आपको कॉमन दिखाई दे रहा है दो और चार, यानी कि एक का अपोजिट क्या हो जाएगा, पाँच। यहाँ से हमें मिल गया एक का अपोजिट पाँच, किससे, स्थिति एक से और स्थिति तीन से। आगे अगर मैं बात करूं स्थिति एक और स्थिति चार की, तो दोनों में कॉमन क्या दिखाई दे रहा है, चार और एक, चार और एक कॉमन दिखाई दे रहा है, यानी कि दो का अपोजिट क्या हो गया, छः हो गया। क्लियर। और हमें निकालना किसके लिए था, तो हमें निकालना था छः के लिए, तो छः का अपोजिट क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। निकाला किससे हमने, स्थिति एक से और स्थिति चार से। क्लियर। एक और चार से अगर हम देखें तो कॉमन आपको दिखाई दे रहा है क्या क्या, एक और चार। अच्छा, स्थिति भी एक और चार है और कॉमन भी दोनों में क्या है, एक और चार है, तो जो रिमेनिंग सरफेस होता है वो क्या होता है, दूसरे वाली पोजीशन में बचे हुए सरफेस का अपोजिट होता है। इसके ऊपर हम हम लोगों ने क्या किया है, ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। आपको बताना है कि एफ के विपरीत कौन सी सतह होगी।
अगर हम बात करें यहाँ पे पोजीशन वन और पोजीशन टू की, तो पोजीशन वन में क्या कॉमन है, एफ कॉमन है, यानी कि एफ का अपोजिट डी नहीं हो सकता, एफ का अपोजिट ई नहीं हो सकता। यहाँ पे एफ का अपोजिट सी नहीं हो सकता, एफ का अपोजिट ए नहीं हो सकता। बचा आपके पास एक ही विकल्प जो कि क्या है, बी है। अगर हम बात करें बी की तो बी आपको यहाँ पे किसी न किसी पोजीशन में दिखाई भी दे रहा है, इसलिए डेटा नॉट सफिशिएंट या डेटा इनएडिक्वेट को हम प्रेफर नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे तो आप क्लियरली यहाँ पे देख सकते हैं। अगर हम किसी अन्य पोजीशन की बात करें, या मान लेते हैं हम यहाँ पे बात करते हैं पोजीशन थ्री एंड पोजीशन फोर की। पोजीशन थ्री और पोजीशन फोर की बात करें तो दोनों में ए कॉमन है। ए के बाद जाओगे तो यहाँ एफ मिलेगा, ए के बाद जाओगे तो यहाँ बी मिलेगा, यानी कि क्लियरली आप देख सकते हैं कि एफ का अपोजिट क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे हमारे पास सफिशिएंट डाटा है क्वेश्चन का आंसर करने के लिए, इसलिए डेटा नॉट सफिशिएंट हम यहाँ पे उत्तर नहीं लगाएंगे। चलिए, ये तो हो गई बात किससे रिलेटेड, डाइस से रिलेटेड। यानी कि अब हम बात करेंगे यहाँ पे किसकी, ओपन डाइस की। अब हम बात करेंगे खुले हुए पासे की, और यहाँ पे प्रश्न किस किस प्रकार से पूछे जाते हैं। पहले आपके एग्जाम में जो बेसिक संभावित प्रश्न बनते हैं उनको आसानी से हम लोग यहाँ पे समझने का प्रयास करेंगे। फिर अगर इन केस लेवल थोड़ा सा अप एंड डाउन, या फिर हम लोग बात करेंगे यहाँ पे रीज़न की, हम लोग बात करेंगे लॉजिक की, जो कि इन जनरल आपको देखने को नहीं मिलेगा उसके बारे में। यानी कि जैसा कि हम लोगों ने क्या डिस्कस किया हुआ था कि यहाँ पे हम कुछ चैप्टर्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे एज ऑन योर डिमांड, ठीक है, आप लोगों की डिमांड पर। तो यहाँ पे भी हम ओपन डाइस का भी विश्लेषण डिटेल में करने वाले हैं। क्लियर? तो पहले हम बात करेंगे बेसिक क्वेश्चंस की, उनको एग्जाम में कैसे बनाना होता है without using copy and pen, ठीक है। उसके बाद कुछ हम लोग इसका क्या करेंगे, लेवल अप होता हुआ देखेंगे, कुछ अन्य प्रकार के जो प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं या पूछे जा सकते हैं आपके अपकमिंग एग्जाम में, उसको भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है, आराम से बने रहना है। और सबसे इम्पॉर्टेंट ये कि सेशन को लाइक शेयर ज़रूर करना है। और जब मैं यहाँ पे आपसे एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप अपने आंसर्स को यहाँ पे क्या करेंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, तो as a being active participant आपको क्या करना है, यहाँ पे कमेंट भी करते रहना है। यानी कि आपको यहाँ पे जो भी कठिनाई आ रही है, आप यहाँ से अगर कुछ सीख रहे हैं, देख रहे हैं, तो जाहिर सी बात है आपको अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करना चाहिए। कुछ अन्य बातें हैं जिसको हम लोग सेशन के बाद क्या करेंगे, आपस में डिस्कस करेंगे। अभी यहाँ पे हम फोकस कर लेते हैं थोड़ा सा इस पे, तो सेशन के लास्ट में मैं डिस्कस करूंगा। चलिए, तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं खुले पासे की। तो खुले पासे में क्या होता है, पासे में सतह होती है छः, हमें पता है। यहाँ पे भी आपको क्या करना होता है, यहाँ पे आपको निकालना होता है, दो प्रकार के प्रश्न आपको यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। एक तो निकालना होगा आपको क्या, विपरीत सतह, किस वाली सतह के विपरीत कौन सी वाली सतह होगी। दूसरा अगर हम बात करें इसको मोड़ करके, इसको फोल्ड करके एक पासे का निर्माण किया जाए तो वह पासा कैसा दिखाई देगा, वो आपको यहाँ पे ऑप्शंस में से चुनना होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अपोजिट सरफेस की। तो देखो यहाँ पे अल्टरनेट सरफेसेस जो होते हैं ना, वो होते हैं अपोजिट सरफेस, यानी कि एक का अपोजिट क्या हो जाएगा, दो।
तीन का अपोजिट क्या हो जाएगा? पाँच। और चार का अपोजिट क्या हो जाएगा? छः। तो अपोजिट निकालने में कोई भी कठिनाई नहीं होने वाली है। अगले की अगर हम बात करें तो ए का अपोजिट क्या हो जाएगा? तो ए का अपोजिट हो जाएगा आपका सी। बी का अपोजिट क्या हो जाएगा? डी। और एफ का अपोजिट क्या हो जाएगा? ई। यानी कि यहाँ पे विपरीत सतह ज्ञात करने में आपको कोई भी कठिनाई नहीं होने वाली है इस प्रकार की दी गई आकृतियों में। तो आकृतियां कई प्रकार की हो सकती हैं, उसको भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। वन का अपोजिट क्या हो जाएगा? वन का अपोजिट हो जाएगा सिक्स। फोर का अपोजिट क्या हो जाएगा? तो फोर का अपोजिट हो जाएगा थ्री और रिमेनिंग बच गया फाइव, तो फाइव का अपोजिट क्या हो जाएगा? टू। यानी कि यहाँ पे भी हम आसानी से निकाल सकते हैं। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। तो एक के विपरीत की बात करें तो एक का विपरीत हो जाएगा चार, दो के विपरीत की बात करें तो दो का विपरीत हो जाएगा तीन। कैसे निकाले, क्योंकि यहाँ पे आपको अल्टरनेट तो दिख नहीं रहा है। तो ध्यान दीजिए, पासे में सबसे पहली बात मैंने आपको बताई थी, two adjacent surfaces of a dice can never be opposite to each other. यानी कि किसी भी पासे की दो संलग्न सतहें कभी भी एक दूसरे के विपरीत नहीं हो सकती। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ टू की, तो देखो टू किसके किसके साथ में एडजेसेंट है या संलग्न है। तो एक के साथ में संलग्न है, चार के साथ में है, पाँच के साथ में है और छः के साथ में। भले कॉर्नर ही क्यों ना टच हो रहा हो, टच हो रहा है मतलब क्या है, संलग्न है। अपोजिट सरफेस के कॉर्नर्स भी टच नहीं करेंगे। यानी कि दो का अपोजिट क्या हो जाएगा? तीन, और रिमेनिंग बच गया छः, तो छः का अपोजिट क्या हो जाएगा? पाँच। चलिए यहाँ पे आपको बताना है, तो छः का अपोजिट क्या हो जाएगा बताइए? तीन, चार का अपोजिट क्या हो जाएगा? दो, और पाँच का अपोजिट क्या हो जाएगा? एक। क्लियर? यानी कि सिक्स का अपोजिट थ्री, टू का अपोजिट फोर और फाइव का अपोजिट वन। नेक्स्ट वन देख लेते हैं। टू यहाँ पे दो बार आ गया है तो तीन चार पाँच छः, इसको सिक्स कर लीजिए। चलिए फोर का अपोजिट क्या हो जाएगा? फाइव, थ्री का अपोजिट क्या हो जाएगा? सिक्स, और वन का अपोजिट क्या हो जाएगा? टू। इस प्रकार से इसको हम निकाल सकते थे आसानी से।
यहाँ पे आपको थोड़ी सी कठिनाई हो सकती है। अगर आपको कठिनाई होती है तो मैंने वही बताया है कि आपको क्या देख लेना है कि two adjacent surfaces of a dice can never be opposite to each other, यानी कि किसी भी पासे के दो संलग्न सतह कभी भी एक दूसरे के विपरीत नहीं हो सकते। तो यहाँ पे अगर हम मान लीजिए पिक करते हैं किसको, वन को, तो वन किसके किसके साथ में संलग्न है, टू के साथ में है, फोर के साथ में है, फाइव के साथ में है, थ्री के साथ में, बचा क्या आपका एक ही सरफेस जो कि क्या हो जाएगा सिक्स, यानी कि वन का अपोजिट हो जाएगा six. In the same way अगर हम बात करें फाइव की तो फाइव थ्री के साथ में एडजेसेंट है, सिक्स के साथ में, फोर के साथ में, तो बचा क्या आपका टू, और रिमेनिंग बच गया आपका थ्री, थ्री का अपोजिट हो गया फोर, यानी कि दिया गया पासा क्या था आपका, एक मानक पासा था, ठीक है। और वन का अपोजिट सिक्स, फाइव का अपोजिट टू और थ्री का अपोजिट फोर, आसानी से आप यहाँ पे बनता हुआ देख सकते हैं। एट लास्ट बात कर लेते हैं बी के अपोजिट की एफ, डी के अपोजिट की ए और ई के अपोजिट के तो हो जाएगा सी। क्लियर, यानी कि यहाँ पे आपको कोई भी कठिनाई नहीं होने वाली है, इस प्रकार के प्रश्न को आप आसानी से हल कर सकते हैं। क्लियर, चलिए अब आ जाते हैं प्रश्नों पे। जब हमसे प्रश्न पूछा जाएगा कि दिए गए पासे को यदि मोड़ा जाए तो निम्न में से, यानी कि आपको कुछ विकल्प दिए गए होंगे, इनमें से कौन सा वाला पासा बनाया जा सकता है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ऑप्शन को एलिमिनेट करके पहले तो क्वेश्चन बनाएंगे जो कि जनरली आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपके एग्जाम में इसी प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो अगर हम बात करें यहाँ पे वन का अपोजिट की, तो वन का अपोजिट हम निकाल लेंगे फाइव, टू का अपोजिट हम निकाल लेंगे फोर और सिक्स का अपोजिट हम निकाल लेंगे यहाँ से क्या थ्री। अब अगर मैं बात करूं जहां कहीं भी हमको वन के साथ में क्या दिखाई दे जाएगा, फाइव दिखाई दे जाएगा, वो ऑप्शन हो जाएगा एलिमिनेट। जहां कहीं भी टू के साथ में फोर दिखाई दे जाएगा, वो ऑप्शन हो जाएगा आपका एलिमिनेट। और जहां कहीं भी सिक्स के साथ में थ्री दिखाई दे जाएगा, वो ऑप्शन हो जाएगा एलिमिनेट। यानी कि इनको नहीं बनाया जा सकता। क्यों नहीं बनाया जा सकता? क्योंकि हमें पता है कि ये क्या है, विपरीत सतहें हैं और यहाँ पे जो भी हमको सरफेसेस विजिबल होती हैं, दिखाई देती हैं, वो क्या होती हैं, संलग्न सतहें होती हैं, वो एडजेसेंट सरफेसेस होते हैं। इसलिए यहाँ पे ये ऑप्शंस आपके क्या होते हुए दिखाई दे रहे हैं, आपको एलिमिनेट होते हुए दिखाई दे रहे हैं। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगला प्रश्न क्या पूछा गया इसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। अगले प्रश्न की यदि मैं बात करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लियरली ए का अपोजिट क्या हो जाएगा, तो ए का अपोजिट हो जाएगा ई, बी का अपोजिट क्या हो जाएगा, तो बी का अपोजिट हो जाएगा डी, और एफ का अपोजिट क्या हो जाएगा, तो एफ का अपोजिट हो जाएगा सी। यानी कि जहां कहीं भी एफ और सी एक साथ दिखाई दे जाए वो ऑप्शन हो जाएगा आपका एलिमिनेट। जहां कहीं भी ए और ई एक साथ दिखाई दे जाए वो ऑप्शन हो जाएगा आपका एलिमिनेट। जहां कहीं भी बी और डी आपको एक साथ दिखाई दे जाए वो ऑप्शन भी हो जाएगा आपका एलिमिनेट। यानी कि यहाँ पे तीन विकल्प हो गए आपके एलिमिनेट, बचा आपका एक ही विकल्प ऑप्शन नंबर ए, और वही क्या हो जाएगा, पूछे गए प्रश्न के लिए उत्तर हो जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। तो यहाँ पे विपरीत कैसे हमें ज्ञात करना है, इसके बारे में मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। आसानी से निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं बताइए। एक का अपोजिट क्या हो जाएगा तो हो जाएगा पाँच, चार का अपोजिट क्या हो जाएगा तो हो जाएगा तीन, और दो का अपोजिट क्या हो जाएगा तो हो जाएगा छः। यहाँ तक कोई भी कठिनाई नहीं होने वाली है। यहाँ तक हम क्या कर सकते हैं, आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब बात करें दो और छः एक साथ अगर आ गए तो वो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, एलिमिनेट हो जाएगा। चार और तीन एक साथ दिखाई दे गए तो वो ऑप्शन भी आपका एलिमिनेट हो जाएगा। एक और पाँच एक साथ दिखाई दे गए तो वो ऑप्शन भी आपका एलिमिनेट हो जाएगा। बचेगा आपका एक ही विकल्प, ऑप्शन नंबर सी, जो कि दिए गए पासे को मोड़ करके बनाया जा सकता है। क्लियर? आप लोग बेकरी वगैरह पे गए होंगे या मिठाई की दुकानों पे कई बार गए होंगे तो आप देखे होंगे कि जो केक या पेस्ट्री वगैरह वो लोग पैक करते हैं उसके डब्बों को वो लोग पहले से डब्बे के आकार में बना के नहीं रखते हैं, वो लोग उसको ओपन करके रखते हैं और फिर कुछ विशेष तरीके से उसको मोड़ते हैं और क्या होता है, एक डब्बे का निर्माण करते हैं और क्या करते हैं उसमें फिर आपको केक या पेस्ट्री पैक करके दे देते हैं। तो ऐसा करने के लिए ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि उनको स्पेस भी कहीं ना कहीं क्या करना होगा, मैनेज करना होगा, तो ऑब्वियस सी बात है स्पेस बचेगा। ठीक है, तो कुछ हमें भी यहाँ पे वैसे ही करना है, यानी कि आपको पासा क्या दिया गया, खुला दिया गया है और इसको हम मोड़ेंगे तो कौन सा पासा बनाया जा सकता है, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। इसको और विशेष तरीके से सीखने के लिए अभी मैं यहाँ पे कुछ विशेष स्थितियों की बात करूँगा जिसको सीखने और समझने के लिए, क्योंकि आपका दिमाग कहीं ना कहीं बिल्कुल उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पाएगा डायरेक्टली, तो आप उसको जब प्रैक्टिकल करके देखेंगे ना तो वो आपको बिल्कुल जेन्युइन जो यहाँ पे मैं बता रहा हूँ तरीका वैसा आपको होता हुआ दिखाई देगा। ठीक है, चलिए आ जाते हैं अगले पूछे गए प्रश्न पे। अगले प्रश्न की बात करूं तो एट द रेट का अपोजिट क्या हो गया, परसेंटेज हो गया। हैश का अपोजिट क्या हो गया बताइए, तो हो गया एंड, और कॉपीराइट का अपोजिट क्या हो गया, तो हो गया डॉलर। एट द रेट और परसेंटेज कहीं दिखाई दे रहे हैं, बिल्कुल दिखाई दे रहे हैं। कहाँ दिखाई दे रहे हैं, तो ऑप्शन नंबर बी में। हैश के साथ में एंड कहीं दिखाई दे रहा है, तो हैश के साथ में एंड आपको कहीं भी नहीं दिखाई दे रहा है। फिर हम बात करें डॉलर के साथ में कॉपीराइट, तो डॉलर के साथ में कॉपीराइट यहाँ दिखाई दे रहा है, डॉलर के साथ में कॉपीराइट यहाँ दिखाई दे रहा है, यानी कि बचा अपने पास एक ही विकल्प, क्या, ऑप्शन नंबर डी। यही क्या हो जाएगा, पूछे गए प्रश्न के लिए उत्तर हो जाएगा। क्लियर? चलिए अब आते हैं कुछ विशेष प्रकार की आकृतियां जब आपसे पूछी जाती हैं तो उसको हमें कैसे हल करना होता है। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे यहाँ पे अपोजिट सरफेसेस की। सबसे पहले हम बात करें यहाँ पे विपरीत सतहों की, और हमें पता है सतह कितनी होती है, सतह होती है छः। एक की बात करें तो एक का अपोजिट क्या हो जाएगा, तो एक का अपोजिट हो जाएगा दो।
चार की बात करें तो चार का अपोजिट क्या हो जाएगा, तो चार का अपोजिट हो जाएगा पाँच। अब हम बात करेंगे तीन के अपोजिट की, तो तीन का अपोजिट क्या होगा, ये जो आपको एक्स्ट्रा पार्ट्स दिखाई दे रहे हैं, ये चार एक्स्ट्रा पार्ट्स मिल करके क्या करेंगे, एक सरफेस का निर्माण करेंगे। कैसे निर्माण करेंगे, तो देखिए जब हम चार पार्ट्स को मिलाते हैं इस प्रकार से, तो एक सतह का निर्माण होता हुआ आपको दिखाई देगा। और वही जो सतह होगी वो क्या होगी, तीन के विपरीत होगी। वह सतह क्या होगी, तीन के विपरीत होगी। तो अगर मैं बात करूं जो नई सतह बनेगी, यानी कि इन चारों आकृतियों को मिला के जो सतह बनेगी, तो सबसे पहले तो हमें यह ज्ञात करना है कि वह सतह किस प्रकार से दिखाई देगी, यानी कि वह सतह होगी कौन सी या कैसी दिखाई देगी। तो यहाँ पे मैं आपको कुछ ऑप्शन दे रहा हूँ, आपको बताना है, कमेंट ज़रूर करिए, कमेंट करके बताइए कि कौन सी वाली सतह बनेगी इन चारों भागों को मिला करके। ठीक है, चलिए, तो ये आपके पास चार आकृतियाँ दिखाई दे रही हैं। आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सी या कौन कौन सी, ठीक है, ज़रूरी नहीं कि एक ही, एक से अधिक भी हो सकती है। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ ओनली ए, ओनली बी या ए एंड बी बोथ, इस प्रकार से यहाँ पे आपको विकल्प दिए गए हो सकते हैं, केवल हम यहाँ पे सीख रहे हैं। तो अगर मैं बात करूँ ए बी सी डी, इस प्रकार से इन चारों को जब हम जोड़ेंगे तो जो एक सरफेस बनेगा वो सरफेस कौन सा होगा या किस प्रकार से दिखाई देगा, ये आपको बताना है। तो आप में से कितने लोगों का उत्तर ए आया था, आप में से कितने लोगों का उत्तर ए आया था, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप में से कितने लोगों का उत्तर क्या आया था, ए आया था। ठीक है, चलिए अब हम बात करें अगर यहाँ पे आंसर की, तो अगर हम ए को छोड़ दें, ऑल एक्सेप्ट ए, तो सारे के सारे विकल्प आपके यहाँ पे क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। और मैंने कहा था कि मैं बहुत सारी ऐसी बातें भी यहाँ पे करूँगा जिसको शायद आपका दिमाग एक्सेप्ट ना कर पाए, लेकिन जब आप इसको प्रैक्टिकल करके देखोगे तो आपको ये बेहतरीन और बेहतर तरीके से समझ में आएगा। जैसे कि आपको करना क्या है, एक कागज़ का टुकड़ा लेना है, उसको इस आकृति में आपको काटना है और उसके बाद उसको मोड़ करके क्या करना है, एक डिब्बा बनाना है, एक बॉक्स बनाना है। ठीक है, अब हम बात करें अगर बॉक्स की, तो यहाँ पे आपका ए बी सी डी आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। कंडीशन क्या है उसकी कि जब आप क्या करिए, बॉक्स को अंदर की तरफ मोड़िए, अंदर की तरफ आप मोड़ेंगे मतलब आप एक गत्ते पे बैठिए, गत्ते को आप फोल्ड करके बंद कर दीजिए, आप उसके अंदर बंद हो जाइए, तब आपको ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में नज़र आएगा। लेकिन हम बात करें पासे की, तो पासे में ये नंबर, ये लेटर कहाँ आपको दिखाई देते हैं, पासे के ऊपर दिखाई देते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है हमें इसको इस प्रकार से मोड़ना होगा कि ये कैसे आए, पासे के ऊपर आए। और जब आप इसको इस प्रकार से मोड़ेंगे तो जो भी एलिमेंट यहाँ पे आपको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में दिखाई दे रहे हैं वो कैसे दिखाई देने लगेंगे, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में।
बात समझ में आई? यानी कि ए बी सी डी अगर आपको यहाँ पे क्लॉकवाइज दिखाई दे रहा है, यानी कि ये क्या है, गलत है। क्यों? क्योंकि इसको फोल्ड करने के बाद ये आपको A B C D anti clockwise direction में दिखाई देगा और इसको हम रोटेट कहीं भी करा सकते हैं, ठीक है। तो रोटेट करा के ए को नीचे भी रख सकते हो, ए के बाद बी सी डी, यानी कि सीक्वेंस इनका यही बनने वाला है, ठीक है। चलिए कुछ अन्य बातें कर लेते हैं, एक और प्रश्न देख लेते हैं इस पर आधारित। तो यहाँ पे भी अगर मैं बात करूं जैसे कि, तो ये आपके चार भाग मिलकर के एक सतह बनाएंगे जो कि किसका विपरीत होगा, जो कि बी का विपरीत होगा, ई का अपोजिट हो जाएगा डी, ए का अपोजिट हो जाएगा सी। तो बी के विपरीत सतह जो बनेगी वो किस प्रकार से बनेगी, तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर अगर आपको क्लॉकवाइज दिखाई दे रहा है, यानी कि यहाँ पे ये बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि वन टू थ्री फोर आपको कैसे दिखाई देगा, एंटी क्लॉकवाइज दिखाई देगा। तो यहाँ पे भी विकल्प आपका बनेगा ऑल एक्सेप्ट ए, यानी कि ए को छोड़कर सभी। अब हम बात करेंगे पूरे के पूरे पासे की। अभी हमने केवल एक सतह की बात करी थी कि वह सतह कैसे बनेगी, किस प्रकार से बनेगी। अब हम बात करेंगे पूरे के पूरे पासे की, यानी कि अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो बताओ एक का अपोजिट क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, चार का अपोजिट क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, और तीन का अपोजिट क्या हो जाएगा, नई बनने वाली सतह, ठीक है। अब बताना है पूरा का पूरा पासा, यानी कि कौन सा वाला होगा। यहाँ पे आपको विकल्प दिए गए हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं, एक के साथ में दो नहीं आना चाहिए, तो एक के साथ में दो आपको नहीं दिखाई दे रहा है, यानी कि इससे हम एलिमिनेट नहीं कर पाए। चार के साथ में पाँच नहीं आना चाहिए, तो चार के साथ में आपको पाँच नहीं दिखाई दे रहा है, और तीन के साथ में ये नई बनने वाली आकृति नहीं आनी चाहिए, तो ये ऑप्शन हो जाएगा आपका एलिमिनेट, ये ऑप्शन हो जाएगा आपका एलिमिनेट। यानी कि दो विकल्प तो निकल गए, बचे अपने पास दो विकल्प। अब इन विकल्पों में से कौन सा वाला सही है या दोनों सही है, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो आप लोगों को बताना है, सबसे पहली चीज़ तो एट लास्ट आपको कमेंट में क्या लिखना है कि आप लोगों में से कितने बच्चों के, ये जहाँ से मैं ये वाले टाइप के आपको पासे बता रहा हूँ, सभी के सभी प्रश्नों का उत्तर सही आया, ठीक है ना। चलिए, और अगर नहीं आता है तो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब बात कर लेते हैं हम बाकी के विकल्पों की। तो यहाँ पे दिया गया है आपको जो बनने वाली आकृति है, फिर उसके बाद दिया गया है दो, फिर दिया गया है पाँच। तो अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पे आपको पाँच दिखाई दे रहा है, और पाँच से सटा हुआ जो भाग आपको दिखाई दे रहा है वहाँ पे क्या लिखा हुआ है, बी। जबकि पाँच से सटा हुआ जो भाग यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे लिखा गया है डी, यानी कि ये तो कभी बनाया ही नहीं जा सकता, यानी कि ये भी क्या हो गया आपका एलिमिनेट हो गया। लास्ट ऑप्शन की बात करें तो चार के साथ में आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है डी, बिल्कुल चार के एडजेसेंट में या चार से सटा हुआ भाग आपका डी बन रहा है और एक से सटा हुआ भाग आपका ए बन रहा है, यानी कि बिल्कुल इस वाले पासे का निर्माण किया जा सकता है दिए गए पासे को मोड़कर। तो उत्तर क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा विकल्प डी।
चलिए इस बार बताना है सभी को, होप कि इस बार आपके आंसर सही आएंगे। आप यहाँ पे चीज़ों को सीख चुके हैं। तो बात करें अगर हम एफ की, तो एफ का अपोजिट क्या हो जाएगा, तो एफ का अपोजिट हो जाएगा ई। बात करें ए के अपोजिट की, तो ए का अपोजिट क्या हो जाएगा, ए का अपोजिट हो जाएगा डी। बात करें सी के अपोजिट की, तो सी का अपोजिट क्या हो जाएगा, नया बनने वाला सरफेस। क्लियर? यानी कि हम बात करें एफ और ई कहीं एक साथ दिखाई दे रहे हैं, तो एफ और ई कहीं एक साथ नहीं दिखाई दे रहे हैं। ए और डी कहीं एक साथ दिखाई दे रहे हैं, तो ए और डी आपको ऑप्शन नंबर ए में एक साथ दिखाई दे रहे हैं, इसलिए ये हो गया एलिमिनेट। सी और नई बनने वाली आकृति कहीं दिखाई दे रही तो वह नहीं दिखाई दे रही है, यानी कि एक ही ऑप्शन अपना क्या हो पाया, एलिमिनेट हो पाया। अब हम बात करेंगे इसके सीक्वेंस की, तो यानी कि यहाँ पे बात करें सीक्वेंस की तो क्या मिलेगा आपको, one four six three, one four six three मिलेगा आपको क्लॉकवाइज में। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं one four six three clockwise में नहीं मिल रहा, यानी कि ये भी एलिमिनेट। वन फोर सिक्स थ्री यहाँ पे मिल रहा है, यानी कि ये हो सकता है। वन फोर सिक्स थ्री मिल रहा है, यानी कि ये हो सकता है। ठीक है, इसको कैसे एलिमिनेट किया समझ में आया, दो ऑप्शन हो गए अपने एलिमिनेट। अब अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे ई के साथ में दिया गया है थ्री, ठीक है, ई के साथ में आपको दिखाई दे रहा है थ्री, ए के साथ में आपको दिखाई दे रहा है वन, बिल्कुल हो सकता है। लेकिन लास्ट वाले में आप देखेंगे तो ई के साथ में आपको दिया गया है वन, जो कि नहीं हो सकता, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए उत्तर क्या हो जाएगा, केवल विकल्प सी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा, जिसको निर्मित किया जा सकता है दिए गए पासे को मोड़कर। ठीक है ना, तो यहाँ पे उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अब आते हैं थोड़ा सा लेवल को और बढ़ाते हैं, यहाँ पे कुछ और कॉन्सेप्ट्स को हम लोग सीखने और समझने का प्रयास करते हैं। चलिए, तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की, तो इस प्रकार के प्रश्नों को हम लोगों ने आसानी से बनाया था, हम लोगों ने इस प्रकार के प्रश्नों को क्या किया था, हल किया था। लेकिन वहाँ पे क्या करते थे हम, वहाँ पे केवल और केवल हमारे पास ऑप्शन ऐसे होते थे कि आसानी से एलिमिनेट कर लेते थे, यानी कि एक का अपोजिट हो गया पाँच, दो का अपोजिट हो गया चार और छः का अपोजिट हो गया तीन। क्लियर? वहाँ पे हम क्या करते थे, एक के साथ में पाँच दिखाई दे गया तो ऑप्शन हो गए एलिमिनेट, दो के साथ में चार दिखाई दे गया तो ऑप्शन हो गए एलिमिनेट, छः के साथ में तीन दिखाई दे गया तो ऑप्शन हो गए एलिमिनेट। लेकिन यहाँ पे आपको ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कि कोई भी आपको अपोजिट सरफेस एक साथ यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहे हैं, जिससे कि आप विकल्प क्या कर सकें, एलिमिनेट कर सकें या उत्तर निकाल सकें। तो यहाँ पे अब हमें क्या सीखना है, यहाँ पे हमें कुछ अन्य बातें जान लेनी है, कुछ अन्य बातें हमें यहाँ पे सीख लेनी है। जैसे कि अगर मैं बात करूं पासे की, तो आपको पता है पासे का जो एक सरफेस होता है वो चार सरफेसेस के साथ में क्या होता है, एडजेसेंट होता है। इन द सेम वे अगर हम बात करें तीन की, तो जब इसको आप मोड़ करके एक पासा बनाएंगे तो ये जो तीन है वो किसके साथ में एडजेसेंट होगा, वो एक के साथ में भी होगा, पाँच के साथ में भी होगा और चार के साथ में भी होगा। इन द सेम वे छः किसके किसके साथ में एडजेसेंट होगा, तो छः आपका पाँच के साथ में भी एडजेसेंट होगा, छः आपका चार के साथ में भी एडजेसेंट होगा और छः आपका एक के साथ में भी एडजेसेंट होगा, केवल किसको छोड़ करके, तीन को छोड़ करके। इसी प्रकार अगर हम बात करें तो एक आपका चार के साथ में भी एडजेसेंट होगा, एक आपका दो के साथ में एडजेसेंट होगा, छः और तीन के साथ में भी एडजेसेंट होगा, पाँच को छोड़ करके। यानी कि हम क्या कर सकते हैं, एडजेसेंट सरफेस को हम मूवेबल सरफेस बोल सकते हैं। हम कह सकते हैं कि ये सरफेसेस कैसे हैं, मूवेबल हैं, और इन सरफेसेस के साथ में हम अलग अलग स्थितियां बना करके भी देख सकते हैं। जैसे चलिए, तो हमने कहा थ्री को हम मूवेबल सरफेस कंसीडर कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पे अगर मैं मान लूँ किसको, थ्री को, ठीक है, और यहाँ पे मैं अगर मान लेता हूँ किसको, फोर को, तो फोर के बाद अपने को नीचे में क्या मिल जाएगा, वन मिल जाएगा। वन के बाद क्या मिल जाएगा अपने को, टू मिल जाएगा, और टू के बाद अपने को क्या मिल जाएगा, फाइव। फाइव को मैंने यहाँ कर दिया और यहाँ पे मैंने कर दिया सिक्स को। फिर अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे मैं मान लेता हूँ किसको, थ्री को, यहाँ पे मैं मान लेता हूँ फाइव को। फाइव के जस्ट नीचे में आपको दिखाई दे रहा है फोर, तो ये हो गया फोर। फोर के यहाँ जाओगे तो मिल जाएगा वन, और फिर यहाँ मिल जाएगा आपको टू, यानी कि ये बिल्कुल वैसा ही बन गया। और यहाँ पे हो जाएगा सिक्स, तो इसको मैं चेंज कर देता हूँ, जैसा बना था बिल्कुल वैसा ही बन गया, ठीक है। यहाँ पे हम ले लेते हैं किसको, फाइव को। अच्छा ये वाला भी बना चुके हैं, चलिए यहाँ पे हम ले लेते हैं टू को, टू हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, फोर हो जाएगा, वन हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्स और ये हो जाएगा थ्री। यहाँ पे हो जाएगा आपका थ्री, यहाँ पे हो जाएगा आपका सिक्स, इसको हम मान लेते हैं इस बार फाइव, तो फाइव के जस्ट नीचे में हो जाएगा आपका फोर, फाइव के जस्ट नीचे में हो जाएगा आपका फोर, और फोर के नीचे में हो जाएगा आपका वन, और वन के नीचे में हो जाएगा आपका टू। क्लियर? यानी कि इसी पासे को हमने अलग अलग तरीके से बना दिया। और किसी भी स्थिति में अगर आप देखेंगे, चलिए किसी भी स्थिति में अगर आप देखेंगे तो आपको सिक्स का अपोजिट थ्री नजर आएगा, फाइव का अपोजिट वन नजर आएगा, टू का अपोजिट फोर नजर आएगा, टू का अपोजिट फोर, फाइव का अपोजिट वन, सिक्स का अपोजिट थ्री, टू का अपोजिट फोर, वन का अपोजिट फाइव, सिक्स का अपोजिट थ्री, यानी कोई भी परिवर्तन नहीं आया। अब आप इसको समझ सकते हैं कि इसको हम क्यों मूवेबल सरफेस बोलते हैं। क्लियर? कोई भी फर्क नहीं है। अब हमें जिन बातों का ध्यान रखना होता है वो ये है कि जैसे टॉप पे आपका अगर टू दिखाई दे रहा है, टॉप पे यदि आपको क्या दिखाई दे रहा है टू, और उसके नीचे फ्रंट पे हम मान रहे हैं किसको, थ्री को। टॉप पे टू दिखाई दिया, फ्रंट पे हम मान रहे हैं थ्री को। तो आपका राइट में कौन सा सरफेस विजिबल होगा एट अ टाइम, ये हमें निकालना है। तो इसको निकालने का बहुत आसान तरीका है, या तो आप क्लॉकवाइज जाइए या तो आप एंटी क्लॉकवाइज जाइए। अगर आप क्लॉकवाइज जाते हैं तो टॉप पे टू फिर थ्री, तो मिलेगा क्या आपको एक, यानी कि ये कभी भी नहीं बनेगा। यदि आप एंटी क्लॉकवाइज जाते हैं तो देख लीजिए, अगर आप एंटी क्लॉकवाइज जाते हैं तो टू के बाद अगर आप फाइव को लेते हैं तो फिर आपको फ्रंट पे क्या मिलेगा ये देखना। तो टू के बाद अगर आप फाइव लेते हैं तो फ्रंट पे आपको मिलेगा सिक्स, यानी कि ये कभी भी नहीं बनेगा, थ्री कभी भी नहीं आएगा। क्लियर? तो दोनों ही प्रकार से आप इसको जांच सकते हैं, दोनों ही प्रकार से आपको ये बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। ना केवल इस वाले से, आप अगर इस वाले से भी आएंगे तो देखिए टू के बाद आप ले रहे हैं किसको, थ्री को, यानी कि टू के बाद आप ले रहे हैं थ्री को, तो थ्री हमें पता है मूवेबल सरफेस है, तो टू के बाद आओगे थ्री तो यहाँ मिलेगा क्या वन, यानी कि फाइव नहीं मिलेगा। यहाँ पे अगर आओगे आप टू तो टू के बाद आपको मिलेगा थ्री, और हमें पता है वन मूवेबल सरफेस है तो वन को ऊपर भी कंसीडर कर सकते थे तो मिलेगा वन। या फिर टू को अगर आप यहाँ नीचे लगा लेते तो यहाँ पे थ्री हो जाता, तो टू थ्री क्या मिलता आपको, वन मिलता। यहाँ पे अगर आप थ्री को लगाते हो तो टू के बाद थ्री फिर क्या मिलेगा, वन मिलेगा। यानी कि हर एक स्थिति में देख सकते हैं कभी भी अगर टू टॉप पे है, थ्री फ्रंट पे है, तो आपको राइट में फाइव बनता हुआ दिखाई नहीं देगा। क्लियर? चलो अभी से टेंशन नहीं लेना, अभी क्वेश्चंस हैं, अभी बहुत सारी चीज़ें हम लोगों को यहाँ पे डिस्कस करनी है, सीख लेंगे। प्रैक्टिकल तरीका भी बताया हूँ, प्रैक्टिकल तरीके की बात हम लोग यहाँ पे करेंगे। नेक्स्ट वन देखिए five three four, five three four, तो थ्री को अगर हम यहाँ मानेंगे तो फाइव थ्री क्या मिलेगा, टू मिलेगा। फाइव अगर थ्री को यहाँ मानोगे तो बताओ फाइव थ्री और टू ऊपर आ जाएगा तो टू मिलेगा। यहाँ पे थ्री लोगे तो फाइव थ्री क्या मिलेगा, टू मिलेगा। यहाँ पे आओगे तो फाइव थ्री टू आपको एज इट इज बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि ये वाला भी नहीं बनाया जा सकता क्योंकि फाइव थ्री यहाँ पे आपको मिलना चाहिए था टू, और जबकि दिखाई क्या दे रहा है फोर, जबकि दिखाई क्या दे रहा है आपको फोर। अगले विकल्प की बात करते हैं वन टू सिक्स। अगले विकल्प की बात करते हैं तो वन टू सिक्स आपको नहीं मिलेगा, वन टू सिक्स आपको नहीं मिलेगा, वन टू को नीचे मानोगे तो सिक्स आपको नहीं मिलेगा, वन टू सिक्स आपको नहीं मिलेगा, मिलेगा क्या थ्री, यानी कि ये ऑप्शन भी क्या हो गया एलिमिनेट। अगले विकल्प की बात करें तो थ्री टू, यानी कि आप टॉप पे क्या मान रहे हैं, थ्री को मान रहे हैं, आप टॉप पे मान रहे हैं थ्री को, तो थ्री फ्रंट पे क्या टू और फिर नीचे साइड में क्या फाइव, थ्री टू फाइव। यहाँ पे देखिए थ्री टू, यहाँ मान लेते हैं थ्री, थ्री मूवेबल सरफेस है, फाइव को लगा लेते हैं नीचे तो थ्री टू फाइव। यहाँ पे देखें तो थ्री को ऊपर ले जाते हैं, मूवेबल सरफेस है, थ्री टू फाइव। यहाँ पे देखिए थ्री को ऊपर ले जाते हैं, मूवेबल सरफेस है, थ्री टू फाइव बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि विकल्प डी आपका बनाया जा सकता है। क्लियर? और मैंने कहा अभी भी टेंशन नहीं लेना, अभी प्रश्न बहुत है, अभी सीखने को बहुत कुछ है।
चलिए यहाँ पे बताना है कौन कौन से पोजीशन यहाँ पे आपके बनाए जा सकते हैं। तो ध्यान दीजिए, सबसे पहले अगर हम बात करेंगे वन फोर टू की, तो वन फोर आपको पता है यहाँ पे क्या मिलेगा, सिक्स मिलेगा, यानी कि ऑप्शन हो गया आपका एलिमिनेट। फिर बात करेंगे अगर हम यहाँ पे सिक्स वन थ्री की, तो सिक्स से वन आओगे, वन के बाद मिलेगा क्या आपको क्लॉकवाइज में फोर, यानी कि ऑप्शन भी क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया। चलिए नेक्स्ट वन की बात करते हैं, five three six, five three six, तो ये हो गया फाइव, ये थ्री मूवेबल सरफेस, और यहाँ पे सिक्स को भी हम मूव करा सकते हैं, तो फाइव थ्री सिक्स बिल्कुल आपका ये बनता हुआ दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट वन बात करें वन फोर सिक्स की, तो वन फोर और यहाँ पे सिक्स बिल्कुल क्या है, मूवेबल सरफेस है, तो बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि हम उत्तर की बात करें तो क्या हो जाएगा, बोथ ऑप्शन, यानी कि C and D can be formed, यानी कि सी तथा डी दोनों को बनाया जा सकता है बाय यूजिंग द गिवन, आप कह सकते हैं ओपन डाइस। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। जब आपको क्वेश्चन इस प्रकार से दिखाई दे, जब आपको क्वेश्चन इस प्रकार से दिखाई दे तो इसको क्या करेंगे, एक जिस प्रकार के पासे पे हम अध्ययन कर रहे हैं इस प्रकार के पासे में इसको हम बदल लेंगे, तो कहीं ना कहीं क्वेश्चन को हल कर पाना हमारे लिए क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। इस प्रकार के पासे में हमारे लिए क्वेश्चन बनाना काफ़ी क्या होता है, आसान होता है। अब इसको इसमें हम कन्वर्ट कैसे करेंगे, तो मैं एक ही में नहीं, मैं यहाँ पे आपको दो से तीन स्थितियाँ बना करके दिखाऊंगा और उसके बाद आप कहीं से भी किसी भी प्रकार से आंसर निकाल सकते हैं। चलिए कन्वर्ट कैसे करना होता है, कोई भी एक पॉइंट पिक कर लीजिए, जैसे four five three, four five three आपने पिक किया तो इसको हमने ले लिया फोर, इसको हमने ले लिया फाइव, इसको हमने ले लिया थ्री। जैसे हम बात करें one four five, one four five, तो इसको हमने ले लिया वन, इसको हमने ले लिया फोर, इसको हमने ले लिया फाइव। ठीक, जैसे अगर हम बात करें यहाँ पे फोर फाइव थ्री, इसको हमने ले लिया फोर, इसको हमने ले लिया फाइव और इसको हमने ले लिया थ्री। देखो फोर फाइव थ्री, क्लियर। इस प्रकार से आप कोई भी स्थिति बना सकते हैं, आंसर आपका हर एक स्थिति के हिसाब से क्या आएगा, सेम आएगा। अब यहाँ पे फाइव के अपोजिट की बात करें तो क्या है, सिक्स है। फाइव के अपोजिट की बात करें तो क्या है, सिक्स है। यहाँ पे हो जाएगा सिक्स, यहाँ पे हो जाएगा सिक्स और यहाँ पे हो जाएगा सिक्स। बात करें अगर हम यहाँ पे टू के अपोजिट की, तो टू का अपोजिट क्या है, फोर, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा टू, यहाँ पे हो जाएगा टू और यहाँ पे हो जाएगा टू। और बच गया आपका वन, वन का अपोजिट क्या हो जाएगा, तो वन का अपोजिट हो जाएगा थ्री, यहाँ हो जाएगा थ्री, यहाँ हो जाएगा वन।
और यहाँ हो जाएगा वन। क्लियर? यानी कि इस पासे को हमने कई स्थितियों में परिवर्तित कर लिया, आप किसी से भी आप आंसर निकाल सकते हैं। One four six, one four six यानी कि वन को आप अगर क्या मानते हैं, टॉप पे मानते हैं तो वन फोर और मिलेगा क्या फाइव, यानी कि ये ऑप्शन हो गया आपका eliminate. Four three, four three five, तो फोर अगर यहाँ पे मूवेबल सरफेस है तो फोर थ्री फाइव बिल्कुल आपको यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। फोर थ्री यानी कि यहाँ पे हम थ्री को मूव कराएंगे तो फोर थ्री फाइव बिल्कुल आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि ये हो जाएगा आपका करेक्ट। और यहाँ से भी आप देख सकते थे फोर थ्री यानी कि फोर मूवेबल है तो फोर थ्री क्या मिल जाएगा, फाइव बनता हुआ दिखाई दे रहा है। क्लियर? चलिए अगला बात कर लेते हैं three two six, three two six, तो थ्री टू के बाद आओगे तो फाइव मूवेबल है तो यानी कि यहाँ फाइव मिलेगा, ये बनता हुआ आपको यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है। इस वाले से अगर आप चेक करते थ्री टू तो देखो थ्री फिर जाते टू तो फिर मिलता क्या फाइव, यानी कि यहाँ पे भी बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। और इस वाले से चेक करते तो थ्री टू मिलता क्या आपको फाइव, यानी कि यहाँ से भी बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। क्लियर? बात कर लेते हैं अंतिम विकल्प की, लास्ट ऑप्शन की, तो क्या है फाइव फोर थ्री, तो फाइव फोर देखो फाइव फोर और हमें पता है ये मूवेबल सरफेस है तो यहाँ थ्री हम रख सकते हैं, यानी कि बनता हुआ दिखाई दे रहा है। फाइव फोर यहाँ पे आपको थ्री बनता हुआ दिखाई दे रहा है, फाइव फोर थ्री आपको यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। जब हम फाइव को टॉप पे रखेंगे, फोर को फ्रंट पे रखेंगे तो राइट में आपको थ्री बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि हम बात करें उत्तर की तो क्या हो जाएगा, both A and C can be formed. Clear? चलिए और यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, एक पासे का ओपन डाइस का निर्माण करेंगे। इस बार मैं एक ही ओपन डाइस का यहाँ पे निर्माण करके बना रहा हूँ। तीन के अपोजिट की बात करेंगे तो तीन का अपोजिट हो जाएगा कितना, तीन का अपोजिट हो जाएगा आपका छः। फिर बात करेंगे चार के अपोजिट की, तो चार का अपोजिट क्या हो जाएगा, चार का अपोजिट यानी कि इसको हम इस प्रकार से बना लेंगे तीन चार एक, ठीक है, तीन चार एक, तीन चार एक, तो तीन का अपोजिट हो गया छः, चार का अपोजिट हो जाएगा आपका दो और एक का अपोजिट हो जाएगा आपका पाँच। क्लियर? अब अगर मैं बात करूं तो एक दो छः, तो एक मूवेबल सरफेस है तो एक दो और छः बिल्कुल आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। चलिए यहाँ पे अगर नहीं समझ आ रहा तो मैं कुछ अन्य स्थितियों का भी निर्माण कर देता हूँ, जिससे आपका जो डाउट है वो क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। आप अन्य स्थितियों के साथ भी इसको कंपैरिजन कर पाएंगे और मैच करा के आंसर निकाल पाएंगे।
चलिए बात करें अगर हम यहाँ पे अन्य स्थितियों की, तो वन फोर थ्री, यहाँ पे वन फोर थ्री इसको इस प्रकार से हम लिख सकते हैं। एक और मैं यहाँ पे स्थिति का निर्माण कर देता हूँ जहाँ से हम लोग इसको मैच करा लेंगे। तो ये हो जाएगा आपका, इसको ले लेते हैं हम लोग फाइव थ्री फोर, तो ये हो गया आपका फाइव, ये हो गया थ्री, ये हो गया फोर, ठीक है। चलिए हमें पता है थ्री का अपोजिट क्या है, सिक्स है, थ्री का अपोजिट हो जाएगा सिक्स। फोर का अपोजिट क्या है, टू है, फोर का अपोजिट टू, और वन का अपोजिट क्या है, फाइव। फोर का अपोजिट क्या दिखाई दे रहा है, टू दिखाई दे रहा है, फोर का अपोजिट टू, वन का अपोजिट फाइव और थ्री का अपोजिट सिक्स। इस प्रकार से तीन स्थितियां यहाँ पे आपके सामने बनी हुई दिखाई दे रही हैं। किसी से भी आप उत्तर निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं, देखिए वन टू सिक्स की बात करें तो वन मूवेबल सरफेस है, तो वन के बाद टू फिर मिलेगा सिक्स। यहाँ वन मूवेबल सरफेस है, वन के बाद टू फिर मिलेगा सिक्स। यहाँ पे हम अगर वन को ले आते हैं, वन मूवेबल सरफेस है, वन के बाद टू फिर सिक्स, यानी कि पहली वाली स्थिति आपको बनती हुई दिखाई दे रही है। इसके बाद यदि मैं बात करूं तो इसके बाद दिया गया सिक्स टू फाइव। जब सिक्स क्या हो, टॉप पे हो, टू कहाँ हो, फ्रंट पे हो, तो फाइव कहाँ राइट में दिखाई देगा या नहीं, ये प्रश्न है, ठीक है। अब एक सवाल ये भी उठता है कि मान लीजिए कहोगे कि सर हमने तो पेपर में लिखा था और ले गए हैं तो टू हमको इस प्रकार से दिखाई दे रहा है, सिक्स पता चला हमको नाइन दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो भाई साहब मैं बात कर रहा हूँ नंबर की, आकृतियों की बात नहीं कर रहा हूँ। अगर यहाँ पे आकृतियों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा, एरो किस डायरेक्शन में होगा, तब हम उसकी बात करेंगे, ट्रायंगल कैसा दिखाई देगा, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात करूँ नंबर की, तो यहाँ पे नंबर आपको दिखाई दे रहा है कि नहीं उसके बारे में बात कर रहे हैं, किस प्रकार से दिखाई दे रहा है, इट डजेंट मैटर. वरना आप बनाओगे पेपर में कहोगे सर हमको टू तो ऐसे दिखाई दे रहा था, कोई कहेगा टू ऐसे दिखाई दे रहा था, है ना। तो इन सब बातों की मैं यहाँ पे चर्चा नहीं कर रहा हूँ, मैं चर्चा कर रहा हूँ कि ये अंक आपको टॉप सरफेस पे विजिबल है या फिर नहीं। क्लियर। चलो, तो जब टॉप पे सिक्स है फ्रंट में टू है, टॉप पे सिक्स है फ्रंट में टू है, तो राइट में क्या होगा, फाइव होगा। बिल्कुल यहाँ भी बनता हुआ देख सकते हैं। टॉप में सिक्स है फ्रंट पे टू है, तो राइट में आपको फाइव दिखाई देगा, मूवेबल सरफेस है। टॉप में सिक्स है टू है, तो राइट में आपको फाइव दिखाई देगा, मूवेबल सरफेस, यानी कि इसको भी बनाया जा सकता है। ध्यान दीजिए, जब एलिमिनेशन नहीं होगा, जब आपके अपोजिट सरफेस के साथ क्वेश्चन नहीं बनेंगे, अगर आपको ये कंसेप्ट नहीं पता है तो आप क्वेश्चन हल नहीं कर पाओगे, ठीक है ना। फिर हम बात करेंगे फाइव फोर, फाइव को रखोगे कहाँ, टॉप पे, फ्रंट पे, फ्रंट पे रखोगे फोर को तो मिलेगा क्या, six, five four six. Five को रखोगे यहाँ तो five four six, five four six. Clear, हर जगह आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है।
Two three five, two three five, तो टू यहाँ है, थ्री इसको रखोगे तो टू थ्री फाइव ये भी आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। Two three five movable surface है, ये भी आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। टू को ऊपर ले जाओ, फाइव मूवेबल सरफेस है, टू थ्री फाइव ये भी आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि हम बात करें all A B C and D can be formed, यानी कि ए बी सी तथा डी सभी बनाए जा सकते हैं किससे, इस दिए गए ओपन डाइस को फोल्ड करके। क्लियर? तो यह बात हो गई किसकी, यह बात हो गई आपके ओपन डाइस यानी कि खुले पासे की। खुले पासे को भी हम लोगों ने बिल्कुल डिटेल में पढ़ लिया। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे जो मैं कुछ डिस्कस कर रहा था, जिसको हम लोग लेक्चर के बाद क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो आप में से बहुत सारे बच्चों का डिमांड आ रहा है कि सर हमारे लिए क्या एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो जहाँ पे हम आपके साथ में डायरेक्ट क्या कर सकें, कम्युनिकेट कर सकें। जैसे कि टेलीग्राम चैनल ऑलरेडी बनाया जा चुका है, लेकिन वहाँ पे आप लोग कमेंट नहीं कर सकते, वहाँ पे आप लोग अपने डाउट्स नहीं पूछ सकते। हालांकि यूट्यूब वीडियोस की अगर मैं बात करूँ तो यूट्यूब पे आप लोगों के कमेंट्स आते हैं, जो भी उसका भी कोशिश या प्रयास यही होती है कि हम लोग टाइमली क्या करें, रिप्लाई करें आपके क्वेश्चंस का, आपके डाउट्स का। लेकिन अगर हम बात करें प्लेटफॉर्म की तो आप लोगों के डिमांड पे कह सकते हैं कि हम लोग यहाँ पे एक टेलीग्राम ग्रुप का जल्द ही निर्माण करने वाले हैं। जल्द ही हम लोग एक टेलीग्राम ग्रुप जोड़ेंगे, यानी कि क्रिएट करेंगे, जहाँ पे आप लोग हमारे साथ में जुड़ेंगे और वहाँ पे जुड़ करके आप हमारे साथ अपने डाउट्स, जो भी आपकी क्वेरीज हैं, जो भी आपके टॉपिक से रिलेटेड हैं, सब्जेक्ट से रिलेटेड हैं या किसी एग्ज़ाम से रिलेटेड हैं, आप बिल्कुल वहाँ पे पोस्ट कर सकते हैं, आप हमारे साथ में कम्युनिकेट कर सकते हैं। और मोस्ट ऑफ द टाइम हमें आपका उत्तर देने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। क्यों? क्योंकि आप ही के जैसे बहुत हमसे भी ज़्यादा जानकार बच्चे वहाँ पे जुड़े हुए हैं, बहुत सारे बच्चे वहाँ पे बैठे हुए हैं जो कि आपके डाउट्स का समाधान खुद ही क्या करेंगे, आपको प्रोवाइड करा देंगे। तो हमें कई बार इंटरफेयर कर, करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आपके जो भी प्रश्न हैं, जो भी आपके डाउट्स हैं, उसका आंसर, उसका उत्तर आपको स्वतः ही वहाँ पे मिल जाने वाला है ग्रुप में। ध्यान क्या रखना है कि अननेसेसरी वहाँ पे हम लोग चैटिंग नहीं करेंगे, अननेसेसरी कंटेंट इधर उधर से हम लोग यहाँ पे फॉरवर्ड नहीं करेंगे। ठीक है, हम लोग एक डिसिप्लिन वे में चैनल को क्या करेंगे, कैरी ऑन करेंगे, जहाँ पे जो आपके जेन्युइन डाउट्स हैं बिल्कुल आप उसको पूछिए, कोई भी वहाँ पे आपको रोक रोकने टोकने वाला नहीं है। लेकिन हाँ, बातें बिल्कुल जेन्युइन होनी चाहिए, क्वेश्चन आपके जेन्युइन होने चाहिए, आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड, आपके एग्जाम से रिलेटेड होने चाहिए। अननेसेसरी चैट वगैरह नहीं करना है, अन्यथा हम इस इनिशिएटिव को बहुत ज़्यादा दिन तक कैरी फॉरवर्ड नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो हमें केवल और केवल आपके सहयोग की आवश्यकता होगी और आप लोगों की ही डिमांड पे हम लोग यहाँ पे चैनल क्रिएट करने जा रहे हैं, जिसका अगर हम लिंक की बात करें तो जो आपके टेलीग्राम का चैनल है वहाँ पे आपको इसका लिंक दे दिया जाएगा। साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको इसका लिंक प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.